तो चम्बा में आज है हमारा तीसरा दिन और यह लोग जैसे कि आपको तयार दिख ले होंगे कि यह लोग जा रहे हैं और मैं आज यूजल हूं घर पर क्योंकि में भी बहुत ही इंपोर्टन्ट मिटिंग है इन दोनों के साथ बोर होने चारी हुए और आज मेरे लिए स्पेशल दे है मुझे आइपोन 14 गुडिया गिफ्ट करने वाली है ये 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 गुड़ गुड़ आज को आल दे बेस्ट इन दोनों को जेलने के लिए शाम तक आई होप ऐसा ही खिल खिलाता हुए खिल खिलाता चेहरा वापिस हाए मुझे बहुत टेंशन है और मिसी टू तो चलिया विनको बाइब देखते है कि नितिका मूर कैसा रहता है मूर जानने के लिए बने रहे ह हमारे चैनल बाइब बाइब तो वेरी गुड मॉर्निंग जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि हम लोग अभी चंबा जा रहे हैं और चंबा की मैं अलग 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 डेस्टिनेशन आप लोगों के साथ आज एक्स्प्लोर करूंगा आप लोगों को कशी भी जुमना हो तो हम लोग पहुँचगे खजयार यहाँ पर है यह जगदंबा टेंपल और यहाँ पर भगवान भोले नाथ जी की 81 फिट की मूर्ती भी है और आए कीजिए इसके दर्शन जै भोले नाथ तो आए अब आप लोगों को ले चलते हैं यहाँ से आगे खजयार की और तो यह है डलोजी की one of the most famous destination जो है खजयार आप लोगों ने इसको मिनी स्वीजर लैंड के नाम से भी जाना होगा हिमाचल चम्बा में यह जो आप खजीनात मंदिर देख रहे हैं यह नाग मंदिर है और यह 800 साल से भी पुराना है और इसकी अपनी ही इंपोर्टेंस है इस मंदिर में पांडवों की कास्ट की मूर्तियां है और इसको प्रित्वी सिंग जो की चम्बा का राजा था उसने बनवाया था तो चलिए चलते हैं फिर खजयार के मेदानों में जो की देवदार से घिरे हुए हैं अब ही हम खजयार में हैं भेई या हमारे साथ जुड़े हैं यह फोटो करते हैं यहां पर कबुत्तर पिजन के साथ है क्चनी बास से बैठे हुनी है अब खजयार दी गरावन शे कराण बेंद करूण झालो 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 हुआ हुआ है तो खजयार में हम अपना मेम्रेवल टाइम स्पेंड करके और कुछ मेम्रीज क्लेक्ट करके चल पड़े दलोजी की तरफ तो आएए चलते हैं दलोजी दलोजी हिमाचल की वन अफ दे मोस्ट फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन है दूर दूर से पूरे भारतवर्ष और बाहर से भी यहां पर टूरिस्ट आते हैं आप लोगों को कभी मुका मिले चमबा आने का तो दलोजी तो ज़र दलोजी जाने से पहले हम चलेगे डैन कुंट की तरफ यहां पर एक फेमस ट्रैक है और मंदिर भी है उसकी हमने ट्रैकिंग शुरू कर दियो और कुछ व्यू ऐसा था जो कि आप लोगों के साथ शेर करना तो बनता ही था आसपास का व्यू देखके आप लोगों को आई होप बड़ा अच्छा लगा होगा यहां ठंडी हवा चल रही थी हम दोनों ने यहां बैट कटी नेचर को इंज्वाय किया अगर आप लोगों को हमारी अब तक की जर्नी पसंद आई हो तो इस चैनल को लाइक शेर एंड सब्सक्राइब करना नहीं अब ले इसी तरह अपना प्यार एंड स्पोर्ट बनाए रखे ताकि हम आप लोगों के साथ नई से नई डेस्टिनेशन एक्स्प्लोर करें और तो यह देखे आज का करंट वैदर हम लोग जा रहे हैं अभी दैन कॉंट सेडल होजी की तरफ और यह यहां पर धूप यह फोग भी जा रही है और यह कितना मस्त वैदर बना हुआ है माचल में टूरिस्ट गूमने के लिए आते हैं और यह देखिए मेरे पिछे बादल चले हैं और यह एकदम से धूप यह व्यू अंजना भी मिस कर रही होगी घर जाके उसको भी दिखाएंगे यह विलोग तो चलिए अब चलते हैं पिछे डलोजी की तरफ कि यूँ शाम का व्यू डलोजी गांधी चौंक तो यह है डलोजी की इंडो तिबितन फेमस मार्किट आए इसको भी एक्स्प्लोर करते हैं की अच्छब तो उसके लाएंगे औरी टीए इसको भी जिल्ग टो बालोजी जो अपया है इतना सारा गूमने के बाद पेट पुजा करना तो बनता ही था गिम्बल करा हूं और अब हम आ गए हैं विक्की स्कॉर्णर और हमने ओर्डर करा है पीजा और पाव भाजी जिसमें से पाव भाजी आ गई है वो सारी मैं खने वाला हूं तो फाइनली हमने डलोजी भी घूम ले आप जाएंगे घर की तरफ